Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plantss space. ये बुगनवेलिया Plant दो साल का हो चुका है, कटिंग से ग्रो किया था, इसे गिफ्ट मिला था हमें, हमने आपसे शेयर भी किया था, वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेक कर सकते हैं। न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है, फरवरी मार्च में इसमें न्यू ग्रोथ होती है क्योंकि सर्दियों में तो पत्तियां झड़ जाती हैं और अभी इसमें अच्छे से फ्लावर्स भी आते हैं। फ्लावर्स रुक रुक कर आते हैं, सर्दियों में भी इसमें कुछ फ्लावरिंग होती है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है किसी वैरायटी में ज़्यादा अच्छे से फूल आ जाते हैं, किसी वैरायटी में ग्रोथ रुक जाती है तो फ्लावर्स भी रुक जाते हैं, और किसी वैरायटी में जो फूल आते हैं वो छोटे आते हैं सर्दियों में। लेकिन अब इसका ग्रोइंग सीज़न शुरू हुआ है, यानी नई पत्तियाँ आएंगी, तो अब इसको ठीक करना भी ज़रूरी है। हमारा काम फरवरी से चल रहा है तो हम थोड़ा लेट हो गए हैं, लेकिन अभी टेम्परेचर हाई नहीं हुआ है, सही है, तो इसको ठीक किया जा सकता है। देखिए ड्रेनेज होल लॉक हो गया था, यानी बंद हो गया था, क्योंकि जड़ें ड्रेनेज होल से होती हुई बाहर चली गई थी, और जब ड्रेनेज होल बंद हो जाए तो पॉट का ड्रेनेज सिस्टम बेकार हो जाता है और वो पानी जो इसमें भरता है वो फिर ख़त्म नहीं हो पाता, निकल नहीं पाता पॉट से। तो इसीलिए रिपॉटिंग करना ज़रूरी होता है। फरवरी मार्च का टाइम पौधों की चेकिंग का होता है। अब देखिए नीचे की तरफ भी इसमें रूट्स फंसी हुई हैं, तो आप समझ सकते हैं कि ड्रेनेज सिस्टम इसका पूरा बेकार हो रखा था, लॉक हो गया था सिस्टम। तो अभी हमें Plant को ठीक करना है। तो जो इस पे पत्थर लगाया हुआ था उसमें से भी जड़ें बाहर निकल गई थी नीचे से होकर के। तो इस तरह की रूट्स तो नहीं है कि बहुत भरी हुई हो, लेकिन जो एक मेन रूट थी वो बहुत लंबी होती हुई ड्रेनेज सिस्टम से बाहर चली गई थी। तो अब इसको ठीक कर लेते हैं। वैसे तो Plant पे फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है, न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो गई है, लेकिन बहुत ज़्यादा रूट्स इसकी डिस्टर्ब हम नहीं करने वाले हैं। साइड साइड से ट्रिम कर दिया, सॉइल को हटा दिया और नया पॉटिंग मिक्स बनाएंगे तो Plant आगे की अच्छी ग्रोथ के लिए तैयार रहेगा। इस बार इतनी रिपोर्टिंग कर ली कि हमारे साथ साथ आपको भी एक्सपीरियंस हो गया होगा कि रूट्स की ट्रिमिंग करने से Plants ख़राब नहीं होते, और उसका रिजल्ट हमने कल वीडियो में आपको दिखाया। हमारे सभी पौधों में ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है, कोई Plant बेकार नहीं होता है। जब आप हल्की सी केयर करें, उनकी कटाई छटाई करें, जड़ों की कटाई छटाई करें, तो इस तरह से Plant और ठीक होते हैं और आगे के आने वाले मौसम में अच्छे फल अच्छे फूल देने के लिए तैयार रहते हैं। अब ड्रेनेज होल पर पत्थर रखा, उसमें मिट्टी भरने के बाद इसमें एक लेयर गोबर की खाद की हमने बना दी। आप वर्मी कंपोस्ट भी ले सकते हैं। और मिट्टी हमने पुरानी सूखी हुई ली है, जो पुराने गमलों में से निकली उसको हमने एक दिन सुखा दिया धूप में, और इससे मिट्टी रिचार्ज हो जाती है। इस पॉट से जो मिट्टी निकली है इसको हम सुखा लेंगे और वो रिचार्ज हो जाएगी। इस तरह से दूसरे पॉट्स में हम मिट्टी का यूज़ कर सकते हैं। और हमारे एक व्यूअर ने कमेंट किया था छोटे छोटे कान खजूरे के बच्चे मिट्टी में हैं तो उसको कैसे हटाएं। तो जब हम मिट्टी सुखा देते हैं तो जो भी इंसेक्ट होते हैं वो भी हट जाते हैं सॉइल में से। और एक बात, फंगल इन्फेक्शन का डर भी खत्म हो जाता है Plants में, क्योंकि सॉइल रिचार्ज हो चुकी है। अब नई मिट्टी नए खाद के साथ बना करके हमने इस Plant को दोबारा लगा दिया। लेवल चेक कर लीजिए, ज़्यादा मिट्टी में अंदर ना हो पौधा और ज़्यादा मिट्टी में ऊपर भी ना रहे।
यानी कि एक लेवल में रहे और पॉट को ज़्यादा गहरा ना रखें, यानी कि केवल एक दो इंच ही जगह खाली रहनी चाहिए पानी भरने के लिए, क्योंकि जब बारिश में अगर ज़्यादा पॉट्स खाली रहते हैं तो पानी उनमें भरता है और उसी वजह से जो मिट्टी है वो ज़्यादा गीली रहती है, लगातार उसमें नमी बनी रहती है। तो कोशिश कीजिए पॉट एक या डेढ़ या दो इंच ही खाली रखें, बाकी उसको भर कर रखिए। अब जो एक्स्ट्रा रूट्स हमें ऊपर से दिखाई दे रही हैं उनकी भी ट्रिमिंग ऊपर से ही की जा सकती है, इस तरह से प्लांट बेकार नहीं होगा। कुछ प्लांट्स सेंसिटिव होते हैं जिनकी बहुत ज़्यादा रूट्स डिस्टर्ब नहीं करनी चाहिए, लेकिन जो मेन बड़े पौधे हैं उनकी रूट्स को आप हल्का हल्का ट्रिम कर सकते हैं और ख़ास तौर से उन पौधे के जो कटिंग से ग्रो हो जाते हैं उनकी रूट्स अगर थोड़ा बहुत ट्रिम करते हैं तो कोई परेशानी नहीं आती है। अब ऊपर से एक लेयर फिर से खाद की बना दी है और इसको एक लेयर मिट्टी से ढक देंगे, इससे अपना खाद काम जो सही से कर पाएगा। और एक बात का ध्यान रखें, ये काम हमेशा शाम को करना चाहिए, प्लांट स्ट्रेस में नहीं जाते हैं। पौधों की रिपोर्टिंग करनी है या सीडलिंग्स को ट्रांसप्लांट करना है या खाद मिलाना है या फिर कटाई छटाई करनी है या फंजीसाइड का स्प्रे करना है, वो सब आपको शाम को करना चाहिए। अब हमने पौधा लगाने के बाद अच्छे से इसमें पानी भर दिया है। अब रूट सेट हो जाएंगी और इसको डायरेक्ट आप धूप में भी रख सकते हैं क्योंकि हमने बहुत ज़्यादा रूट्स डिस्टर्ब नहीं की हैं। मेन रूट बॉल तो पौधे का सेफ है तो प्लांट पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, जबकि अभी फ्लावरिंग भी है, अभी पत्तियां भी आ रही हैं, तो अभी इसका ग्रोइंग सीजन शुरू हुआ है, इसीलिए अभी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। वैसे तो हम लगभग 10 दिन लेट हो चुके हैं क्योंकि फूल अब बनने लगे हैं, लेकिन फिर भी अगर आप कटिंग करना चाहते हैं और पौधे को शेप देना चाहते हैं तो अभी भी आप दे सकते हैं। आज 7 मार्च हो चुका है और लगभग 10, 12 या 15 मार्च तक अपना सारा काम ज़रूर से पूरा कर लीजिए। इसके बाद बिल्कुल भी ज़्यादा प्लांट्स को डिस्टर्ब नहीं कीजिएगा क्योंकि ग्रोइंग सीजन शुरू हो चुका है। हाँ, नए पौधे अगर लाना चाहते हैं नर्सरी से लाके अभी लगा सकते हैं क्योंकि अभी ज़्यादा गर्मियाँ नहीं हैं। कोई क्वेरी हो तो पूछेगा। Thank you.